आज मैं बनाने जा रहे हूँ रेस्टरेंट स्टाइल चिकन चरपटा यह रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है साथ ही साथ इसका टेस्ट गजब किया तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं चिकन चरपटा और रिक्वेस्ट है सबको की वीडियो एंड तक देखिए बने और अधिकन चलिदेव साथ हैं कि यह और इसको जादा से जादा लाइक शियर एंड सब्सक्राइब कीजिए इससे बनाने के लिए मैंने यूज किया है सरसो का तेल तो कडाई गरम हो जाने पर सरसो का तेल दिया है मैंने उस पर डाला ये तेजपत्ती दारचीनी और तो आप तीन भी यूज़ कर सकते हो तो प्यास का कलर जब तक चेंज ना हो जाए तो तब तक इसको फ्राइ करना है उसके बाद इस पर एड़ किया है मैंने दो टेबल स्पून अद्रक लहसून का पेस्ट सब कुछ अच्छे सा मिक्स कर लेना है जब तक इसका रौ आरोमा निकल ना जाए फिर उस पर एड़ करनी है चिकन पीसेश तो यहापर मैंने लिया है 600 ग्राम बोनलेस चिकन तो चिकन के पीसेश मैंने छोटे-छोटे लिया है तकि अच्छे से भून जाए अभी जब तक यह चिकन का कलर जो है थोड़ा हलका सा वाइट ना हो जाए तब तक इसको फ्राइ करना है फ्लेम मिडियम में रखिए और इसको फ्राइ करते रहिए फिर इस पर मैंने एड़ किया है दो बरे टमाटर के पेस्ट यह चिकन चैट पाटर डिस जो है इसमें कलर बहुत एक धनिया पाउडर फिर आट किया है मैंने हल्दी पाउडर फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है अभी आप देख सकते कि सारे मसाले बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकिये तो उसके बाद मैंने एड़ किया है वन कप फेटे हुए दही दही के बज़े से और बाकी इंग्र आप से मिला है जैसे मैंने यहाँ पर एक कप पानी आट किया है वान टेबिल स्पून गरम मसाला पाउडर और थोरे क्रश किये हुए कसूरी मेती आट किया है फिर सबको अच्छे से मिक्स करके अब ढखकर भी कुक कर सकते है या फिर अकर चिकन हलका सा कुक हो गया है तो ओप कुल रेडी है आप किसी भी चीज के साथ इसे खा सकते है तो इसको फ्लेम आफ करने से पहले मैंने आट किया वान टेबिल स्पून घी जिससे इसका आरोमा घी का आरोमा इसके साथ मिक्स हो जाए तो बहुत ही बरिया आती है टेस्ट इसका तो यह बिलकुल अभी रेडी है आप पराठे रोटी या फीट राइस किसी भी चीज के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं वीडियो अच्छी लेगे तो इससे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू फॉर वाचिंग